G20 शिखर सम्मेलन के बाद Delhi में एक बार फिर दुनिया भर के नेताओं का जुटान होगा। कल से दो दिवसीय P20 Summit का आयोजन होगा। 13 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसका उद्घाटन करेंगे। पी-20 शिखर सम्मेलन में G20 देशों के अलावा अन्य देशों की संसद के अध्यक्ष और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रतिनिधि हिस्सा लेंगे। G20 की शानदार सफलता के बाद भारत में पहली बार हो रहे इस P20 सम्मेलन का आयोजन Delhi के द्वारका स्थित India International Convention and Expo Centre Yashobhoomi में होगा। बता दें कि P20 Summit का ये नौवां संस्करण है। पी-20 शिखर सम्मेलन की शुरुआत 12 अक्टूबर से होगी और मुख्य कार्यक्रम 13 और 14 अक्टूबर को होंगे। सम्मेलन के पहले दिन Parliamentary Forum on LiFE के थीम पर कई कार्यक्रम आयोजित होंगे। पी-20 शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय one earth one family one future के लिए संसद रखा गया है। राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के नेतृत्व में इन कार्यक्रमों को अंतिम रूप दिया जाएगा। One earth one family one future के लक्ष्यों के साथ पी-20 सम्मेलन के दौरान भारत अपने सदियों पुराने लोकतांत्रिक इतिहास को दुनिया के सामने रखने वाला है। इसके जरिए विश्व के तमाम देशों को समानता, भाईचारा और एकजुटता का संदेश देने की कोशिश की जाएगी। सम्मेलन में कुल चार सत्र रखे जाएंगे। बता दें कि पहला सत्र एसडीजी के लिए एजेंडा 2030 उपलब्धियों को प्रदर्शन, प्रगति में तेजी लाना, यानी कि agenda 2030 for the SDGs showcasing achievements accelerating progress है। ये संयुक्त राष्ट्र द्वारा वर्ष 2030 तक सतत विकास लक्ष्यों पर आधारित है। दूसरे सत्र का विषय सतत ऊर्जा परिवर्तन, हरित भविष्य के लिए प्रवेश द्वार, यानी कि sustainable energy transition gateway to a green future है। वहीं तीसरे सत्र में लैंगिक समानता को मुख्यधारा में लाना, महिला सशक्तिकरण एवं महिलाओं के नेतृत्व में विकास, यानी कि mainstreaming gender equality, women empowerment and women led development विषय पर चर्चा होगी। जबकि चौथे सत्र का विषय है सार्वजनिक डिजिटल प्लेटफॉर्मों के माध्यम से लोगों के जीवन में परिवर्तन, मतलब कि transforming people's life through public digital platforms. ये सारे विषय आज वैश्विक मुद्दों से निपटने की तत्काल आवश्यकता को रेखांकित करते हैं। पिछले महीने G20 शिखर सम्मेलन के दौरान G20 देशों के प्रमुखों की मेजबानी करने के बाद अब Delhi P20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी करेगा। इसके तहत G20 देशों के संसदीय अध्यक्षों और पीठासीन अधिकारियों की बैठक होगी। इस आयोजन में 30 से अधिक देशों के अध्यक्षों ने पहले ही अपनी भागीदारी की पुष्टि कर दी है। शिखर सम्मेलन से पहले 12 अक्टूबर 2023 को एक पार्लियामेंट फोरम होगा। शिखर सम्मेलन का विषय एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य के लिए संसद है, जो वसुधैव कुटुंबकम के प्राचीन भारतीय दर्शन से प्रेरणा लेता है। बता दें कि भारत ने सितंबर में G20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। दो दिन यानी कि 9 और 10 सितंबर को चले इस समिट में दुनिया भर के नेता एक दूसरे से मिले। Bharat Mandapam में इसका सफल आयोजन भी किया गया था। इस सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्य को लेकर सवाल उठाया गया। G20 सम्मेलन के घोषणा पत्र पर सभी देशों ने सहमति भी जताई। इसके अलावा सभी देशों के साथ भारत की द्विपक्षीय वार्ता हुई। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने कहा कि इस G20 सम्मेलन ने उम्मीदें बढ़ा दी हैं। ये संगठन जटिल से जटिल समस्याओं को हल कर सकता है।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, Channel सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एचडी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।